उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन, एक तरह से उन्हें सनकी कहा जाता है। उनकी सनक के कई किस्से हैं जो मशहूर हैं। उत्तर कोरिया में किम जोंग की मर्जी के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता। इन दिनों ये खबर आ रही है कि उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन की तबीयत बहुत खराब है। आखिरी बार उन्हें 11 अप्रैल को देखा गया था। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो किम जोंग का ब्रेन डेड होने की खबर बताई जा रही है, लेकिन इन खबरों का अभी कोई भी पुख्ता सबूत सामने नहीं आया। किम जोंग की बर्बरता की कई ऐसे किस्से हैं जो उनकी सनक को साफ तौर पर दिखाते हैं। North Korea में किम को भगवान का दर्जा दिया जाता है। किम के अंदर इतनी हैवानियत भरी है कि दया और रहम नाम का शब्द उनके लिए कोई मायने नहीं रखता। किसी की जान लेना इस तानाशाह के लिए चुटकियों का काम है। इस तानाशाह ने आज तक अपने आगे किसी की चलने नहीं दी है और ना ही किसी की कोई बात मानी है। सोशल मीडिया पर चल रही किम जोंग की ब्रांडेड की खबरों के बीच आज हम आपको बताते हैं इस तानाशाह की हैवानियत के कुछ किस्से जो आपके रोंगटे खड़े कर देंगे। किम जोंग को अपने बनाए नियमों का पक्का माना जाता है। नियमों को तोड़ना या उसकी कही किसी बात को ना मानना उसे गवारा नहीं। ऐसा ही एक किस्सा है जब North Korea के डिफेंस चीफ ने किम के सामने झपकी ले ली। किम को ये नागवार गुजरा और तानाशाह ने फौरन ही डिफेंस चीफ को अरेस्ट करवाकर एंटी एयरक्राफ्ट गन से मरवा दिया। तानाशाह ने जब अपने ही डिफेंस चीफ की जान ली, उस वक्त उत्तर कोरिया का हर बड़ा अधिकारी वहां मौजूद था और शायद ऐसा इसलिए था ताकि एक अधिकारी को अपने सामने मरता देख बाकियों के दिल में भी डर बना रहे। किम जोंग के अंदर रहम नाम की कोई चीज नहीं। वो इस बात से साबित होती है कि समय आने पर इस तानाशाह ने अपने परिवार को भी नहीं बख्शा। 2017 में जब किम जोंग ने अपने ही भाई किम जोंग नेम को जहर देकर मरवा दिया, क्योंकि उसने तानाशाह का विरोध किया था। किम की बर्बरता यही नहीं रुकती। किम की सनक ने उस आदमी तक की जान ले ली जिसने उन्हें राजनीति के दांव-पेच दिखाए। जिस व्यक्ति से राजनीति सीखी उससे खुद को बड़ा मानते हुए समय आने पर उसे 120 शिकारी कुत्तों के आगे फिकवा दिया। ये व्यक्ति किम के फूफा थे जिसकी उन्होंने जान ले ली।
किम की बर्बरता यही नहीं थमने वाली थी। जब किम की बुआ ने अपने पति की मौत पर सवाल उठाया तो बुआ का भी वही हश्र किया गया और जहर देकर उनकी जान ले ली गई। और पूरे देश में ये बताया गया कि बुआ का निधन हार्ट अटैक से हुआ है, लेकिन बुआ की जान लेने के पीछे हाथ था इस बर्बर तानाशाह का। शक होने पर तानाशाह किसी की भी जान आसानी से ले सकता है। बात पिछले साल की ही है जब इस तानाशाह ने अपने घर के सामने बने एक बड़े से तालाब में, जिसमें उसने पिरान्हा मछली पाली हुई है, अपने एक जनरल को फिकवा दिया, क्योंकि किम को शक था कि जनरल उसके खिलाफ कोई साजिश रच रहा है। साल 2016 में भी सूत्रों के मुताबिक एक खबर मिली थी कि अपनी सेना के अध्यक्ष री योंग गिल को तानाशाह ने भ्रष्टाचार जैसा आरोप लगाकर फांसी की सजा दे दी। उत्तर कोरिया का तानाशाह इतना सनकी है कि जब 2012 में पिता की मौत हुई तो किम जोंग ने फरमान जारी कर दिया कि पिता के जनाजे में सबको रोना पड़ेगा। जनाजे में हजारों लोग इकट्ठा हुए। जिन्हें रोना नहीं आया उन्हें तुरंत अरेस्ट कर लिया गया और बाद में गोली मारकर उनकी हत्या कर दी गई। 2011 में किम ने North Korea की सत्ता पर अपना दबदबा बनाया और तब से अब तक ये तानाशाह कम से कम 340 लोगों की जान ले चुका है। किम जोंग के नियमों के मुताबिक अपराधियों को बिना किसी ट्रायल के सजा दे दी जाती है। अगर उनका केस पॉजिटिकली है और उनके परिवार तक को नहीं बताया जाता कि हुआ क्या है, और अपराधी को मौत के घाट उतार दिया जाता है। उत्तर कोरिया की जेल में कैदियों के साथ होने वाला बर्ताव भी बहुत बुरा है। यहाँ कैदियों को भूखा रखा जाता है, उन्हें टॉर्चर किया जाता है, यहाँ तक कि कैदियों का रेप भी किया जाता है। महिला कैदियों को पकड़कर जबरन उनका अबॉर्शन कर दिया जाता है। बर्बरता की हद इतनी है कि सभी कैदियों के सामने लाकर कुछ कैदियों को मौत के घाट उतार दिया जाता है। जैसा कि हमने पहले कहा, North Korea में बिना किम की मर्जी के कुछ नहीं होता। उत्तर कोरिया के नागरिकों के लिए कई कड़े नियम हैं जिसके तहत उन्हें बाहर जाने की इजाज़त नहीं है, ना ही मन से किसी धर्म को अपना लेने की इजाज़त है। लोग कैसे कपड़े पहनेंगे, कैसे रहेंगे, घर से बाहर कैसे निकलेंगे, ये सारी चीज़ें तानाशाह तय करता है। किम जोंग की सनक और बर्बरता इतनी है कि लोग उनके सामने कुछ नहीं कर सकते, ना खिलाफ जा सकते हैं, क्योंकि तानाशाह के खिलाफ जाने का मतलब है अपनी मौत को बुलावा देना। उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन की बर्बरता के इतनी ज़्यादा किस्से हैं कि अब उनकी पहचान सनक और बर्बरता ही बन गई है। हाल ही में किम के बीमार होने और ब्रेन डेड होने की खबरें सामने आ रही है, लेकिन अभी तक इन खबरों की कोई भी पुष्टि नहीं हुई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.